Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग और आज हम देखने जा रहे हैं दिल वर्सेस दिमाग, यानी कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, इस पर्सन के दिल में आपके लिए क्या चल रहा है और इनके दिमाग में आपके लिए क्या चल रहा है, तो वो चीज़ें मैं आज टैरो से देखूंगी। आपको बस इतना ज़रूर से ध्यान रखना होगा कि जब यहाँ पर मैं रीडिंग कर रही हूँ तो उस दौरान पे आपको अपने प्रभु, अपने ईश्वर, जिन पर आपको इतना भरोसा है कि आप आंख बंद करके भी उन पर भरोसा करते हो, तो उनको ज़रूर से याद रखना है। उनको कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड ज़रूर से आपको देना है और तब आपको रीडिंग की शुरुआत करनी है। ठीक है, रीडिंग के दौरान फोकस अपने पर्सन के ऊपर ज़रूर से बनाए रखिएगा। और हम देख लेते हैं कि इनके दिल में आपके लिए क्या चल रहा है और इनके दिमाग में आपके लिए क्या चल रहा है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पर्सन के दिल में उनके रिगार्ड क्या चल रहा है। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए मेरे जो भी व्यूअर्स मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनके पर्सन के दिल में उनके रिगार्ड क्या चल रहा है। गाइड कीजिए, बताइए यूनिवर्स। सबसे पहले है आपका flow, rebuild, sadness and isolation, heart chakra and overall energy है स्प्रेड your wings. ठीक है, तो पहले मैं शुरुआत करती हूँ दिल से। यहाँ पर जो स्ट्रांगली मुझे एनर्जीज दिखाई दी हैं वो है आपकी एरीज, लियो एंड सेजिटेरियस, जिसमें आपका सेजिटेरियस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दिया है एंड एरीज भी इवन मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जीज में दिख रहा है। जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि भी यहाँ पर है। ठीक है, जो आपके पर्सन या आपकी हो सकती हैं। तो बेसिकली देखो, दिल से ना ये पर्सन ना अपने आप को एकदम टूटा हुआ फील कर रहे हैं, जैसे कि इनका दिल टूट चुका है और इनका दिल इतना टूट चुका है कि ये पर्सन किसी से भी अब दिल नहीं लगा सकते। वो चीज़ें इनके दिल में हैं। एज एन इन्हें ऐसा लग रहा है कि मेरे दिल के इतने टुकड़े हो गए हैं या मेरा दिल इतना उदास हो गया है कि मेरे दिल में जो दर्द है ना वो कोई सुने ना। वो चीज़ें चल रही हैं इनके मन में, इनके दिल में आपके लिए।
ये पर्सन ना आपके साथ एक अलग ही दुनिया जी रहे थे, एक अलग ही दुनिया में इन्होंने कुछ पल बिताए जिसमें इन्होंने खुलकर सांस ली, ये फ्लो के साथ चलना सीखे। आप इनकी ज़िंदगी में उस तरह से आए थे जैसे कि एक होता है ना कि अंधेरे में इन्हें कोई चिराग मिल गया, इन्हें एक जिनी मिल गया। तो आप इस पर्सन की लाइफ में इस तरह से आए थे। उसके बाद इस पर्सन ने एक्चुअली में सीखा कि ज़िंदगी क्या होती है, ज़िंदगी में प्यार की कितनी अहमियत होती है, या प्यार अगर आपके पास है तो आप खुलकर सांस ले पाते हो। वो जो लाइफ होती है ना वो अलग ही होती है, वो जो पल होते हैं वो अलग ही होते हैं। तो वो चीज़ें इस पर्सन के मन में थी जिसे ये आज भी याद करते हैं, लेकिन उनको याद करके अब ये पर्सन उदास होते हैं दिल से। रीज़न यहाँ पर ये है कि वो पल अब इनके साथ नहीं रहे। With this the tower card, वो पल, वो साथी, वो खुशियाँ, वो सब इनसे छूट गई हैं, वो सब अब बिखर गए हैं। और वो पल, वो सभी चीज़ें बिखरे क्या हैं, उसके बाद इनका दिल भी टूट कर बिखर गया है। तो वो चीज़ें इनके दिल में हैं। यहाँ पर आप लोगों के बीच में ये जो भी टावर मूवमेंट आया है, उस टावर ने इस पर्सन को बिखेर कर रख दिया है। वो चीज़ें इस पर्सन के दिल में चलती हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि इस टावर मूवमेंट के बाद ये अपने आप को उस जगह पर देख रहे हैं जहाँ पर ये ना तो आगे बढ़ पा रहे हैं ना पीछे जा पा रहे हैं। और इसीलिए ये पर्सन ना बस उसी जगह पर बैठकर दिल से कभी आपको याद कर लेते हैं, कभी उस पल को याद कर लेते हैं जिस पल में इनकी ज़िंदगी में ये तूफ़ान आया था, जिस पल ये टूटकर बिखरे थे, ये रिश्ता टूटकर बिखरा था। तो वो चीज़ें इनके दिल में हैं। यानी कि ये पर्सन ना जो आप लोगों के रिश्ते में तोड़फोड़ हुई है, जो भी आप लोगों के रिश्ते में डिस्ट्रप्शन हुआ है, उसे आज तक भूल नहीं पा रहे हैं। और ना ये पर्सन उस पल को भूल पा रहे हैं जिस पल में इन्होंने आपके साथ जीना सीखा था, उड़ना सीखा था, या खुश रहना सीखा था, फ्लो के साथ चलना सीखा था। तो वो चीज़ें इनके दिल में हैं आपके लिए। जैसे कि बहुत ज़्यादा मिस करते हैं ये पर्सन आपको दिल से, लेकिन इस टावर मोमेंट ने ना इस पर्सन को दिल से सोचने के लिए भी जैसे थाम दिया हो, रोक दिया हो, वो चीज़ें भी इन्हें परेशान कर रही हैं। तो इस चीज़ को क्लैरिफाई करेंगे, लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं कि दिमाग में इनके क्या है। हो सकता है वहीं पर इसके रिगार्ड कोई सवाल का जवाब हमें मिल जाए। इसे अभी रखते हैं यहाँ पे।
गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए व्यूअर्स के पर्सन के दिमाग में व्यूअर्स को लेकर क्या चल रहा है, गाइड कीजिए बताइए। व्यूअर्स के पर्सन के दिमाग में क्या चल रहा है, गाइड कीजिए बताइए। हार्ट चक्रा फिर से आया है, सेक्रीफाइस, ओहो, अथॉरिटी, डिस्ट्रप्शंस अगेन आया है and bottom of the deck है शेडो। सेम एनर्जी है, जो दिल में है वो दिमाग में है, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए नंबर 4 एंड नंबर 16, नंबर 5 ये बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिखे हैं, यानी कि अप्रैल मई ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर ये चीज़ें हैं कि ये जो भी डिस्ट्रप्शन, ये जो भी टावर मूवमेंट आप लोगों के बीच में हुआ है ना, बेसिकली इस डिस्ट्रप्शन ने, इस टावर मूवमेंट ने इस पर्सन को इतना दिल से तोड़ दिया है कि ये पर्सन ना ये नहीं समझ पा रहे हैं कि सही क्या है गलत क्या है, गलती किसकी है किसकी नहीं है। रिश्ते में जब डिस्ट्रप्शंस आते हैं तो कभी भी ताली एक हाथ से नहीं बजती है। ये पर्सन इन चीज़ों का फ़र्क दिमाग से नहीं कर पा रहे हैं। दिमाग में इनके कहीं ना कहीं किसी पॉइंट पर ये चीज़ें हैं कि डिस्ट्रप्शन की जो भी वजह है वो पूरी तरह से इनकी नहीं है। डिस्ट्रप्शंस की वजह इवन इनकी है ही नहीं। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं कि दिल फिर भी इस डिस्ट्रप्शन के बाद इन्हें ये बोल रहा है कि भाई इसको वापस से जोड़ने की सोचो, जो टूट गया है उसे रिबिल्ड करने की सोचो। लेकिन दिमाग इनका इस चीज़ पर अड़ा पड़ा है, जो टूट गया है, जो टूट जाता है उसका अगर आप जितना जल्दी हो सके सेक्रीफाइस कर दो, उसे जितनी जल्दी हो सके अपने मन से जहन से निकाल दो, उतना आपके लिए बेहतर है। दिमाग इनका इन्हें बेसिकली इस रिश्ते में ना मेहनत करने से रोक रहा है, जबकि दिल कहता है कि रिबिल्ड करो, इसमें वापस से चीज़ों को नए सिरे से स्टार्ट करो ताकि अपनी खुशियों को फिर से जी पाओ। लेकिन दिमाग इनका ये इन्हें इन्फ्लुएंस कर रहा है कि भाई गलती तेरी ही है क्या, भाई सारी जिम्मेदारी तेरी ही है क्या, भाई गलत क्या तुम ही हो। तो उस तरह से दिमाग इस पर्सन को कहीं ना कहीं इस कनेक्शन में जो डिस्ट्रप्शंस हुए हैं और उससे जो चोट मिली है उसके लिए ना ये इन्फ्लुएंस कर रहा है कि भाई चोट तो तुझे भी लगी है तो तू ही क्यों जिम्मेदारी ले रहा है। इस तरह से इन्हें जो इनका दिमाग है ना वो इन पर इन्फ्लुएंस डाल रहा है।
पॉसिबिलिटीज़ कुछ लोगों के केस में है कि ऐसा जो दिमाग है वो इनका खुद का हो, और कुछ लोगों के केस में पॉसिबिलिटी है कि ये दिमाग इनका है ही नहीं, यहाँ पर ये दिमाग किसी और पर्सन का है, कोई और एनर्जी, कोई अथॉरिटिव पर्सन है जो इन्हें ये कन्विंस कर रहा है, जो इन्हें ये समझा रहा है कि भाई देखो गलती तुम्हारी नहीं है, तुम क्यों आगे बढ़कर रिबिल्ड करने के बारे में, रिश्ते को सही करने के बारे में सोच रहे हो। तो ऐसा कुछ इस पर्सन के दिल और दिमाग में जंग छिड़ी हुई है। यहाँ पर ये जो भी पर्सन है इनकी ना ये बहुत सुनते हैं। ये जो भी पर्सन है ये कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे छुपकर काम कर रहे हैं, यानी कि सामने से नहीं कर रहे हैं, परछाई बने हुए हैं ये इनकी, इनके साथ चल रहे हैं लेकिन सामने से ये काम नहीं कर रहे हैं। ये जो भी पर्सन है बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी, बहुत ज़्यादा पावर वाली एनर्जी मुझे दिखाई दी है, लीडर टाइप के दिख रहे हैं, जिसे इन्होंने अपना गुरु मान रखा है, अपना सब कुछ मान रखा है, अपना सब कुछ इन्हें सौंप रखा है। और दूसरी सिचुएशन ये खुद ही ऐसे है कि ये अपने आप को गुरु मानते हैं, अथॉरिटी पर्सन मानते हैं, और वही ईगो, वही घमंड इन्हें रोक रहा है कि भाई तुम ही क्यों गलतियों का सामना करो, टूटे तो तुम भी हो, अगर वो टूटी है या टूटा है या रिश्ता उसका टूटा है तो तुम्हारा भी तो टूटा है। और तुम्हारे लिए अपने आप को सुकून देना ज़्यादा इस वक्त में इम्पॉर्टेंट है, अपने आप को हील करना तुम्हारे लिए इस वक्त में ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसा कुछ इस पर्सन के दिल और दिमाग में चल रहा है, ये चीज़ें मुझे अभी तक दिखी। लेकिन अब हम देखते हैं टैरो से, ठीक है। जब इंसान बैलेंस्ड हो जाता है ना तो दिक्कत नहीं आती, जब इंसान के इमोशंस बैलेंस करना बंद कर देते हैं वहीं पे चीज़ें बहुत ज़्यादा बिगड़ती हैं। तो वही कुछ आपके पर्सन कर रहे हैं, ऐसा कुछ मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। चलिए देखते हैं दिल में इनके क्या है, दोनों को साथ लेकर मैं चलूँगी। फ्लो को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए मेरे जो भी व्यूअर्स मुझे सुन रहे हैं उनके पर्सन के दिल में इनको लेकर क्या है, गाइड कीजिए, बताइए यूनिवर्स, गाइड कीजिए। यहाँ पर आपका आया है 9 of cups and the lovers, लेकिन दोनों ही कार्ड आपके रिवर्स्ड में आए हैं और इनके मन में ना या इनके दिल में इस रिश्ते में जो ठहराव आ गया है, जो इस रिश्ते में मूवमेंट नहीं हो रहा है, उस चीज़ का डर चल रहा है। यानी कि दिल से ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा डरे हुई एनर्जीज़ में दिख रहे हैं कि अगर ये रिश्ता इसी तरह से ठहर गया ना तो इनकी जो ख्वाहिशें हैं इस रिश्ते को लेकर, आपको लेकर, वो कहीं ना कहीं इनसे दूर हो जाएंगी, वो इनसे छूट जाएंगी। तो वो चीज़ें इस पर्सन के दिल में है, यानी कि आप दोनों का साथ हमेशा के लिए छूट जाएगा, इतना छूट जाएगा कि आगे पता नहीं आपको देख भी पाएँ या नहीं देख पाएँ, कभी आपसे मिल भी पाएँ या नहीं पाएँ। तो उस तरह का डर इस पर्सन के दिल में है आपको खोने का दिल से, तो वो यहाँ पर है।
गाइड कीजिए बताइए यूनिवर्स। सेक्रीफाइस को लेकर व्यूअर्स के पर्सन के दिमाग में क्या है, गाइड कीजिए बताइए। सेक्रीफाइस को लेकर व्यूअर्स के पर्सन के दिमाग में क्या है, गाइड कीजिए बताइए। The tower and bottom of the deck है सेवन ऑफ कप्स। देखो दिमाग में इस पर्सन के कंफ्यूजन है, दिमाग में इस पर्सन के ये चीज़ें हैं कि थर्ड टाइम इस रीडिंग में टावर कार्ड आया है कि भाई देखो डिस्ट्रप्शंस के बाद बेहतर ये है कि ये आपको ना बल्कि और जो इनके पास ऑप्शंस हैं और जो इनके पास दरवाजे हैं उन्हें खटखटाएं बजाय आपके दरवाजे पर वापस से खटखटाने के। तो वो चीज़ें इनके दिमाग में हैं, यानी कि दिमाग से ये पर्सन इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि आपके बारे में अगर सोच रहे हैं तो इन्हें और ऑप्शंस को भी अब देखना चाहिए, उनसे क्या इन्हें फ़ायदा मिल सकता है, क्या नुकसान मिल सकता है। तो उस चीज़ की कैलकुलेशन ये पर्सन दिमाग से कर रहे हैं, क्योंकि जो चीज़ें बिखरी टूटी अब उसमें खुशियाँ देखना कहीं ना कहीं इनकी नासमझी होगी, तो उस तरह से चीज़ें इनके दिमाग में चल रही हैं। रिबिल्ड को क्लैरिफाई कीजिए बताइए इस मामले में व्यूअर्स के पर्सन के दिल में क्या चल रहा है, गाइड कीजिए बताइए। रिबिल्ड को क्लैरिफाई कीजिए बताइए इस मामले में मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पर्सन के दिल में क्या चल रहा है, गाइड कीजिए बताइए। Three of wands and bottom of the deck है टेम्परेंस। यानी कि देखो मैंने जो चीज़ें बोली कि दिल से चाहते हैं इसी रिश्ते में समझौता हो जाए, इसी रिश्ते में वापस से मिल जाए, इसी रिश्ते में मिलने का समझौता करने का फैसला लिया जाए, बजाय इधर उधर भटकने के, बजाय पीछे मुड़ने के, बजाय इतनी रिसर्च करने के, इसी रिश्ते में अगर चीज़ों को सही से डील करा जाए, संभाला जाए, तो इसी रिश्ते को बहुत बेहतर करा जा सकता है। तो वो चीज़ें इनके दिल में चल रही हैं। लेकिन इस डिस्ट्रप्शन के मामले में देखते हैं दिमाग में इनके क्या चल रहा है, गाइड कीजिए बताइए व्यूअर्स के पर्सन के दिमाग में डिस्ट्रप्शन को लेकर क्या चल रहा है, गाइड कीजिए बताइए यूनिवर्स, गाइड कीजिए बताइए। हैंगमैन, इत्तेफाक से आप देखो ऑब्जर्व और डिस्ट्रप्शन इन दोनों को सेम ही एनर्जीज ने क्लैरिफाई करा है और यही चीज़ें आई है कि दिमाग कह रहा है भाई सरेंडर कर दो, बजाय उसके पीछे भागने के, बजाय उसके लिए वो इच्छाएं रखने के, ये सभी कहीं ना कहीं इमेच्योरिटी की निशानी है। तो वो चीज़ें इनके दिमाग में चल रही हैं, ठीक है। और इसी रीज़न की वजह से ये पर्सन ना बस कंफ्यूज्ड ही रह रहे हैं, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। सैडनेस एंड आइसोलेशन के मामले में व्यूअर्स के पर्सन के दिल में क्या है, व्यूअर्स को लेकर गाइड कीजिए बताइए। सैडनेस एंड आइसोलेशन के मामले में व्यूअर्स के पर्सन के दिल में क्या है, गाइड कीजिए बताइए। सैडनेस एंड आइसोलेशन को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए यूनिवर्स।
यहाँ पे आपका आया है emperor and five of swords. यही एम्परर आया है और इनके दिल में ये चीज़ें चल रही हैं। जिस भी एम्परर ने, कोई और एनर्जी है या इनका खुद का घमंड है, जिस भी एम्परर ने इस पर्सन को इस कनेक्शन में आपसे दूर करा, आपसे लड़ने के लिए इन्फ्लुएंस करा, या इस कनेक्शन में ये हालात जिसने भी लाकर क्रिएट करे हैं ना, उसने कहीं ना कहीं इन्हें हरा दिया, उसने इन्हें तोड़ दिया, उसने इन्हें अंधेरे कमरे में बंद कर दिया, इस तरह से बंद कर दिया कि अब ये खुलकर कुछ चीज़ें जी नहीं पा रहे हैं, देख ही नहीं पा रहे हैं। तो दिल से इनका घमंड टूट गया है, दिल से इनका जो घमंड था वो कहीं ना कहीं उसने सर झुका दिया है, क्योंकि इन्हें दिख रहा है कि इस घमंड के चलते इन्होंने कितना कुछ यहाँ पर तोड़ दिया, कितने चीज़ें जैसे कि इस घमंड ने इन्हें हरा दिया है, तो वो चीज़ें इनके दिल में चल रही हैं। लेकिन यहाँ पर देखते हैं इस अथॉरिटी को, अथॉरिटी के मामले में व्यूअर्स के पर्सन के दिमाग में क्या चल रहा है, गाइड कीजिए, बताइए यूनिवर्स, गाइड कीजिए। Ten of swords and king of cups. दिमाग में ये चीज़ें चल रही हैं कि इमोशनली फूल होने की यहाँ पर अब ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये जो इमोशंस, ये जो दिल इन पर हावी होने की कोशिश कर रहा है, उसे अपने ऊपर हावी मत होने दो। इस रिश्ते में किसी ने भी कुछ भी करा है, लेकिन इस रिश्ते की पूरी ख़त्म करने की जिम्मेदारी तुम क्यों ले रहे हो, तो वो चीज़ें इनके दिमाग में चल रही हैं। यानी कि इस कनेक्शन को, इस पर्सन को, इस रिश्ते को इमोशनली देखने की तुम ना समझी कर रहे हो, बजाय ऐसा करने के तुम्हें कहीं ना कहीं इस कनेक्शन को पावर में रहकर देखना होगा। तो वो चीज़ें इनके दिमाग में चल रही हैं। देखा, दिल कह रहा है कि भाई देखो हार कर रह गए, और दिमाग कह रहा है कि नहीं पागल मत बनो। हार्ट चक्र को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए इस मामले में व्यूअर्स के पर्सन के दिल में क्या चल रहा है, यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। हार्ट चक्र को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए इस मामले में व्यूअर्स के पर्सन के दिल में क्या चल रहा है। Empress and bottom of the deck है सिक्स ऑफ कप्स। देखो दिल में इनके आपके प्रति वो अट्रैक्शन है, जैसे कि जो प्यार के लिए, जब प्यार होता है ना, जब कोई इंसान प्यार में पड़ता है तो उसको ना वो चीज़ें फील होती है, उसकी एक नई सोच बनने लगती है, उसके लिए कोई बहुत ख़ास बन जाता है। तो दिल में इनके ना आप वही ख़ास आज भी हो, वो दिख रहा है। वही ख़ास पर्सन को ये पर्सन दिल से ढूंढ रहे हैं जिसे इन्होंने कहीं ना कहीं दफना दिया। तो दिल से ये पर्सन आपको ढूंढ रहे हैं कि आप कहाँ हो कहाँ नहीं हो, क्योंकि ये आपके लिए अभी भी वो फीलिंग्स रखते हैं, वही एक अजीब सी जो आपके साथ एनर्जीज, एक सिचुएशन, एक रिश्ता इन्होंने जिया है ना, वो ये पर्सन दिल से बहुत ज़्यादा फील करते हैं और उसे के लिए अभी भी अट्रैक्टेड हैं। हार्ट चक्रा को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए इस मामले में व्यूअर्स के पर्सन के दिमाग में अब क्या चल रहा है, गाइड कीजिए, बताइए universe. 10 of pentacles and bottom of the deck है आपका 8 ऑफ कप्स। दिमाग में इनके ये चीज़ें चल रही हैं कि भाई देखो, इनके लिए यही बेहतर है कि ये अपनी स्टेबिलिटी के बारे में सोचें, इस कनेक्शन से ये अब मूव ऑन करने के बारे में सोचें, इमोशनली इस कनेक्शन को या आपको या इस रिश्ते को ना देखकर अपने परिवार के लिए अपनी ईमानदारी निभाएं, जिम्मेदारियां निभाएं या उनके लिए जो इनके कर्तव्य हैं उन्हें पूरा करें। तो उस तरह की चीज़ें इनके मन में, इनके दिमाग में ना चल रही हैं। तो ऐसा दिख रहा है जैसे कि दिल इनका अभी भी आपसे दूर नहीं हुआ है और दिमाग ना इन्हें बार बार ये उकसा रहा है कि भाई ये आपसे दूर अब आ ही चुके हैं, तो ये बार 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 पीछे मुड़कर जाने के बारे में क्या क्यों सोच रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर ये देखते हैं अल्टीमेटली किसकी यहाँ पर जीत होगी, दिल की जीत होगी या दिमाग की जीत होगी, तो वो मैं देखूंगी मेजर अरकाना से। ठीक है, गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन की यहाँ पर दिल की जीत होगी या दिमाग की। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन की यहाँ पर दिल की जीत होगी, गाइड कीजिए, या दिमाग की यहाँ पर जीत होगी, गाइड कीजिए। चलो देखते हैं, सबसे पहले दिमाग की देखते हैं। ठीक है, the hanged man. भाई देखो, इस पर्सन को समझ में ये चीज़ें आनी है कि अगर ये अपने दिमाग की सोचेंगे, दिमाग को ही फॉलो करके चलेंगे ना, तो यही दिमाग इन्हें कब सूली पर लटका देगा, कब इनका यही दिमाग इनका फांसी का फंदा बन जाएगा। तो वो चीज़ें इस पर्सन को डेफिनेटली समझ में आएंगी, यानी कि ये पर्सन अपने दिमाग का साथ यहाँ पर नहीं देंगे। ठीक है, दिमाग को फॉलो यहाँ पर नहीं करा जाएगा। The sun, दिल की डेफिनेटली ये पर्सन सुनेंगे with this the sun, and ये बिग यस को डिनोट करता है, तो डेफिनेटली ये पर्सन अपने दिल की सुनेंगे। लेकिन यहाँ पर मुझे ऐसा दिख रहा है कि इस चीज़ की जंग में ना इस पर्सन को थोड़ा समय लग जाएगा। ठीक है, इन दोनों के जंग के बीच में इन्हें समय लगने की पॉसिबिलिटीज़ है। जब तक ये पर्सन इस दिमाग के थ्रू एक झटका नहीं खा लेते, एक धोखा नहीं खा लेते ना, या अपने हालात ऐसे नहीं बना लेते जिसमें इनका यही दिमाग इन्हें फांसी के फंदे तक पहुंचा दे या सिचुएशन इनकी ऐसी क्रिएट कर दे, तब तक ये पर्सन अपने दिल को नहीं सुनेंगे, तब तक उसे कहीं ना कहीं इग्नोर करते रहेंगे, उसे उसकी सुनेंगे नहीं। तो ये मुझे यहाँ पर दिख रहा है। ठीक है, तो पहले यहाँ पर झटका लगना है, then ये पर्सन यहाँ पर बढ़ेंगे और इसके लिए पॉसिबिलिटी है वक्त इस पर्सन को लग जाए। तो ये थी मेरी रीडिंग। I hope आपको रीडिंग के माध्यम से क्लियरिटी मिली हो, आप कनेक्ट कर पाए हो अपने आप को इस रीडिंग से। अगर आपको क्लियरिटी मिलती है, आप कनेक्ट कर पाते हैं तो बताइएगा ज़रूर। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स लेकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूँ ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.